फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ moong dal ka chilla. मूंग दाल का चिल्ला खाने में जितना टेस्टी होता है उससे कहीं ज़्यादा हेल्दी होता है। यहाँ पर मैं हरे वाले मूंग दाल का चिल्ला बनाने वाली हूँ, तो प्लीज़ वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने भिगोया हुआ रात भर का मूंग दाल लिया है। अब इसमें कुछ लहसुन और हरी मिर्च को डालेंगे और हल्का सा पानी डालकर इसका दरदरा पेस्ट तैयार कर लेंगे। पेस्ट हमारा तैयार हो गया है तो इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। निकालने के बाद अब इसमें एक कटा हुआ प्याज डालेंगे और हल स्वाद के अनुसार हल्का सा नमक डालेंगे। आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और दो चम्मच बेसन। बेसन की जगह आप चावल का आटा भी यूज कर सकते हैं और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर इसका घोल तैयार कर लेंगे। घोल हमें ना तो ज़्यादा गाढ़ा बनाना है और ना ही ज़्यादा पतला। आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें घोल तैयार करना है। घोल हमारा तैयार हो गया है। तब तक अब हम एक तवे को गर्म करेंगे और उस पर हल्का सा तेल लगा देंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा। अब इस पर हम बैटर को डाल देंगे और इसे अच्छे तरीके से फैला लेंगे। आप बड़ा या छोटा अपने हिसाब से इसे बना सकते हैं। बैटर को डालने के बाद तुरंत हमें इसे नहीं पलटना है। इसे मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक पकाना है। जब ऊपर से इसका कलर चेंज हो जाए तब यह आसानी से पलट जाता है। आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो गया है और कलर भी चिले का चेंज हो गया है। तो अब हम इसे आसानी से पलट लेंगे। यह देख सकते हैं कितना क्रिस्पी बना है। इसी तरह से हम बाकी चिले को भी तैयार कर लेंगे। इसे आप सुबह सुबह मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में खाएं या बच्चों को लंच बॉक्स में दें, बिल्कुल परफेक्ट नाश्ता है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।